बिस्मिल्ला रमान रहीम असलाम अलेकुम स्टुडेंट्स जैसे के हमने बीए सी पार्ट वान चैप्टर नबर टू प्रेजेंटेशन आफ डेटा स्टार्ट किया हुआ है जिसमें आज हम एक्जेंपल 2.2 करेंगे इस एक्जेंपल में मरे पास क्या है कि हमें ग्रूप फ्रिक्वेंसी डिस्त्रिबूशन बनानी है अज़न इस फॉल्विंग डेटा और यह डेटा मारे पास क्या है 60 एपल्स का डेटा गिवन है ठीक हैं उनकी वेड्स गिवन हैं में nearest gram में so वो weights 60 apples की weight record किये गए है तो इन 60 apples की weights के लिए हमने frequency distribution बनाना है ठीक है so frequency distribution हम कैसे बनाएंगे पहले भी इस से previous videos में हम जो है तो सीख चुक है frequency distribution कैसे बनाते है आज इस video में again जो है तो वही procedure यहाँ पे इस data के लिए repeat करेंगे तो यह students हमारे बास 60 apples के जो weights record किये गए है वो यह वो तमाम weights इन weights में अब देखे frequency distribution हम में रपस क्या है हम क्यों करते हैं ताकि जो data होता है एक representative form में आ जाए ठीक है ना so यह अब अगर आप देखें आपके सामने गरीस तरह से data रख दिया जाए तो किसी को भी easily वो समझ में नहीं आती ठीक है so understandable way में convert करने के लिए हम क्या करते है frequency distribution हम इसको change करते है so frequency distribution हमारे पास frequency distribution कैसे बनाते हैं हम सीख चुके हैं कि हमारे पास क्या होता है हम classes हमारे पास होती है classes होती है and then classes में उनको उनकी frequencies लिखते हैं ठीक है so अब classes आपने कैसे बनाने के लिए आपके पास proper class interval का होना जरूरी है आपको class interval find होगा आपको मालूम होगा कि यह class interval है तो classes बनाना कोई मुश्किल नहीं होता सबसे पहले हम class interval find करते है ठीक है class interval कैसे आता है उसके लिए हमें सबसे पहले जो है तो range find करने पड़ती है range हम कैसे find करते है range आपके पस क्या होती है range simply largest और smallest value का difference यानि range आपके पास यहां पर क्या आएगा इस data set में अगर देखा जाए this 24 is largest value यानि सबसे बड़ी value इस data में 204 है 204 ठीक है यह 204 यहां पर अगर हम लिखें and then minus सबसे smallest value और सबसे smallest value जो इस data में मारे पास है वो है 68 ठीक है 68 so 204 minus 68 अगर हम करें तो हमारे पास result आता है 136 136 यानि जो range मारे पास आई है वो क्या ही है 136 हम क्या find कर रहें interval find कर रहा है ठीक है class interval जिसको हम represent करते है small h से so अब class interval आपने कैसे find करना है यहां से 136 आपके पास आया है यह 136 divided by number of classes let's suppose हम 7 classes हमें चाहिए यानि हमने यहां पे 7 classes बनाने है तो 136 divided by 7 हम करेंगे तो 136 divided by 7 करने से हमारे पास जो result आता है वो क्या है 19.47 लेकिन approximately हम उसको क्या लिखते है 20 19.47 approximately h की value हमारे पास क्या है यानि जो class interval हमारा है हम वो हमारे पास 20 हो गया ठीक है 19.47 जो है वो approximately 20 होता है सो 20 हो गया class interval हमारे पास आगे classes हमने कितने बनानी है 7 classes बनानी है class interval आपको 20 है सो अब classes बनाना बहुत ही easy हो जाता है ठीक है सो कैसे आएंगी classes सबसे smallest value हमारी क्या है 68 है सो class हम start लेते हैं let's suppose 65 से यह आप देख सकते students यहां से हमारे पास यह groups बन गे 65 to 84, 85 to 104, 105 to 124, 125 to 144, 145 to 164, 165 to 184 and 185 to 204 last range आप देख सकते हैं मारे पस क्या आई है 204, largest value क्या थी 204 लेकिन smallest थी 68 हमने start लिया है 65 से और अब आपने के करने 65 में जब आप 20 एड करें तो next class की lower limit वो आनी चाहिए और वो यह देखे हैं मारे पस आ रही है क्या 85 ठीक है न और फिर 20 एड कर दें तो 105 आता है और इससे एक value small यहां पे लिनी है तो इस तरह से अपने classes बना दीने हैं ठीक है and then हमने क्या करना है class boundaries बनाने है और class boundaries हमारे पास कैसे आती है बहुत ही simple है हम class boundaries बनाने की भी अलेक्सी वीडियो बना चुके हैं हम सीख चुके हैं कैसे बनाते हैं आपके पास इन दोनों को subtract करते है यानि 85-84 85-84 जब हम करें तो हमारे पास यहां से क्या result आता है यहां से हमारे पास value आती है 1 and then हमने उसका half लेना होता है half मतलब 2 पे divide करना है ठीक है तो यहां से हमारे पास result क्या आता है 0.5 अब यह 0.5 आपने इन तमाम lower class boundaries से subtract करनी है और upper class boundaries में इसी 0.5 को आपने add कर देना है तो आपके पास class boundaries जो है वो आ जाएंगी यह इस हमारे पास class boundaries बन गए तमाम जितने भी lower class limits थे उन में से हमने 0.5 को minus किया और upper class limits में 0.5 को add किया हमने 0.5 ही क्यों किया है तो उसकी वज़ा यह है ठीक है तो अब next necessary column हमारे पास होता है for making a frequency distribution वो क्या होता है वो हमने पास टेली जो हम टेली करते हैं हमने पास हम देखते हैं कि इस group में कितने जो observation है वो like करते हैं तो टेली का ग्रूप बनाने के लिए हमारे पास क्या हमने करना पड़ता है यहां पर इसको देखना परते हैं क्या है 65 to 84 65 to 84 अगर इस data को देखा जाए तो हमारे पास जो observation लाइक करते हैं वह यह देखे 76 हमने यह करना है 65 और 84 या तो 65 या 84 या इनकी बिट्वीन कोई वैल्यों सो वह हम चेक कर रहे हैं इस group में कहां पर लाइक कर रहे हैं तो फर्स्ट अमारे पास 76 हो गया 82 तू वैल्यूस हो गई ठीक है एंडिन हमारे पास यह वह तमाम 9 वैल्यूस जो है जो हमारे पास इस group में लाइक कर रहे हैं तो यहाँ पर हम कहते हैं फ्रिक्वेंसी का कॉलम यहाँ पर 9 लिखते हैं ठीक है नेक्स्ट ग्रूप में हमें चाहिए 85 तो 104 तो 85 से 104 की values को देखते हैं तो यह वह 10 वैल्यूस है जो इस group में लाइक कर रहे हैं तो यहाँ पर 10 हमने लिखना है नेक्स्ट मारे पास है 104 105 तो 124 तो 105 तो 124 में अगर इसी group में देखा जायता हूं के पास 17 वैल्यूस लाइक कर रहे हैं यह देखें कौन कौन सी वैल्यूस है यह वह 17 वैल्यूस है जो हमारे पास इस group में लाइक कर रहे हैं नेक्स्ट ग्रूप में हमने देखना है 125 तो 144 तो 125 तो 144 हमारे पास कौन कौन सी वैल्यूस है यह वो 10 वैल्यूस है जो हमारे पास इस group में लाइक कर रहे हैं नेक्स्ट ग्रूप में हमें चाहिए 145 तो 164 तो 145 तो 164 अगर इस ड्रेटा में देखा जाए तो हमारे पास कितने वैल्यूस है 5 वैल्यूस है और वो कौन कौन सी है यह वो 5 वैल्यूस है और नेक्स्ट ग्रूप में हमारे पास है 165 तो 184 तो 165 तो 184 अगर देखे तो हमारे पास इस group में कौन कौन सी वैल्यूस आती है यह वो 4 वैल्यूस है जो इस group में like कर रही है नेक्स और लास्ट ग्रूप जो हमारे पास है वो है 185 तो 204 तो 185 तो 204 हमारे पास इस group में देखे कौन कौन सी वैल्यूस लाइक कर रही है फाइफ यह वो फाइफ वैल्यूस है जो हमारे लास्ट ग्रूप में like कर रही है सो स्टुडेंट्स यह हमारा क्या है frequency distribution बन गया यह हमारे classes है यह class boundaries है यह telly हमारे पास होगे telly का column and यह है frequency का column so I hope आप लोगों को इस असान से example की समझ आगे होगी अगर आपको इसमें कहीं भी भी कोई भी problem है then you can ask in comment section thank you so much for watching